हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? बच्चों, यह आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर मैंने पाँच बजे, साढ़े पाँच बजे वीडियो बनाया है। पाँच अड़तीस हो रहा है सुबह में वीडियो बनाया है, ठीक है। आप लोगों को भी मैं कहूँगी कि सुबह उठकर पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सुबह का जो वातावरण होता है वह बहुत ही अच्छा होता है। तो आज मैं आप लोगों को ट्वेल्थ गद्य और पद्य दोनों से जो प्रश्न होते हैं उन्हें आप लोगों को बताऊंगी और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। तो सभी बच्चों से मेरा इसको निवेदन समझिए या फिर आप लोगों का, आप लोगों को की भी तो इसमें भलाई है। तो इसमें मैंने 500 क्वेश्चन कुल दिए हैं जो आप लोगों को पढ़ने हैं, ठीक है। 500 क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको कहीं कुछ और नहीं देखना है, गद्य पद्य से वही क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो इसमें दिए हुए हैं, ठीक है। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगी इस वीडियो को सभी लोग ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करेंगे अपने पहले क्वेश्चन को। मैं आप लोगों को वो क्वेश्चन पढ़ने के बाद आंसर के लिए 10 सेकेंड दूंगी, ठीक है। 10 सेकेंड में आप लोग अपना आंसर दे देंगे, उसके बाद अगर नहीं दे पाएंगे तो मैं दूंगी, लेकिन अगर आप लोगों को आता रहेगा तो आंसर देने में बिल्कुल कंजूसी नहीं करेंगे, ठीक है। क्योंकि एग्जाम नज़दीक है, आंसर देंगे तभी आपको आएगा कि हाँ यह क्वेश्चन हमको आता था, ठीक है। आंसर नहीं देंगे फिर दिक्कत हो जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, खड़ी बोली की प्रथम गद्य रचना मानी जाती है। तो सभी बच्चे बताएंगे कि खड़ी बोली की प्रथम गद्य रचना कौन सी मानी जाती है। तो आपका जो है गोरा बादल की कथा जो है यह सही ऑप्शन है, ठीक है। गोरा बादल की कथा गद्य रचना प्रथम गद्य रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखें, राजा भोज का सपना, राजा भोज का सपना के लेखक हैं। तो कौन है राजा भोज का सपना के लेखक? सभी बच्चे आंसर देंगे, ठीक है। मैं आपको आंसर देने का भी टाइम दे रही हूँ, आप लोग अपना जो भी विचार हो, जो लग रहा हो, अभी तो लगने का टाइम नहीं है, आप लोगों को सही आंसर देना होगा, ठीक है। ज़्यादातर कोशिश करिए कि आपका सही ऑप्शन मिले। तो शिव प्रसाद सितारे जो है वह सही है, शिव प्रसाद सितारे हिंद। अगला अगला क्वेश्चन, सत्यार्थ प्रकाश रचना है, सत्यार्थ प्रकाश रचना है तो यह किसकी रचना है? सभी बच्चे बताएंगे किसकी रचना है, सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है। तो यह रचना जो है स्वामी दयानंद की है, ठीक है, स्वामी दयानंद की है। अगला क्वेश्चन, माधव विलास के लेखक हैं, माधव विलास के लेखक हैं तो माधव विलास के बेटा कौन लेखक हैं? लल्लू लाल है, ठीक है। लल्लू लाल जो है माधव विलास के लेखक हैं। उसके बाद चलिए हिंदी सा, हिंदी के साहित्य इतिहास के लेखक हैं।
हिंदी के साहित्य इतिहास के लेखक हैं। बिल्कुल सरल क्वेश्चन है, इसको आप लोग आराम से दे सकते हैं, ठीक है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक है, जो है हिंदी के साहित्य इतिहास के लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारतेंदु हरिश्चंद्र के सहयोगी लेखक नहीं हैं, तो कौन जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र के सहयोगी लेखक नहीं है? तो बाल मुकुंद गुप्त जी जो हैं हरिश्चंद्र के सहयोगी लेखक नहीं है, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र के सहयोगी लेखक नहीं है। अगला क्वेश्चन, नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की है, तो यह क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की है, किस लेखक ने की है? किस लेखक ने नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की है? तो श्याम सुंदर दास ने जो है नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर लिया गया है, ठीक है। वीर गाथा काल के कवि हैं, तो वीर गाथा काल के कवि कौन हैं? आंसर आप लोग देने में कोई कंजूसी नहीं करेंगे, सभी बच्चे फटाफट आंसर देंगे, ठीक है, फटाफट आंसर देंगे। वीर गाथा काल के कवि हैं, वीर गाथा काल के कवि हैं चंदवरदाई। बिल्कुल सरल क्वेश्चन है, मैंने आप लोगों को कई बार पढ़ाया है इस क्वेश्चन को। वीर गाथा काल के कवि हैं, ठीक है। और भारतेंदु से पूर्व के लेखक हैं, भारतेंदु से पूर्व के लेखक हैं तो सदा सुखलाल जी जो हैं भारतेंदु से पूर्व के लेखक हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आधुनिक गद्य का जनक कहा जाता है, आधुनिक गद्य का जनक कहा जाता है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, एकदम अपने कान में लगा कर रख दीजिए कि भारतेंदु हरिश्चंद्र को जो है आधुनिक गद्य का जनक कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किस पत्रिका का संपादन किया था? इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है और यह क्वेश्चन बेटा बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको आप लोग याद कर लीजिए। सरस्वती जो है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, द्विवेदी युग का नामकरण हुआ, द्विवेदी युग का नामकरण हुआ है किसके नाम पर? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। द्विवेदी युग का नामकरण हुआ है तो द्विवेदी के नाम पर। याद करने के लिए बिल्कुल आप लोग याद कर सकते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर, ठीक है। महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर द्विवेदी युग का नामकरण हुआ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, महावीर प्रसाद द्विवेदी लेखक हैं, द्विवेदी लेखक हैं कौन से युग के? महावीर प्रसाद द्विवेदी लेखक हैं कौन से युग के लेखक हैं? ठीक है, आप लोग बताएंगे कि कौन से युग के महावीर प्रसाद द्विवेदी जी लेखक हैं। तो सिंपल सी बात है, महा याद करने के लिए याद कर लीजिए, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी द्विवेदी युग के लेखक हैं। ठीक है, द्विवेदी युग के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन है, फोर्ट विलियम कॉलेज स्थित था, फोर्ट विलियम कॉलेज स्थित था। और एक तरह से यह भी क्वेश्चन बन सकता है कि will, fort William college की स्थापना कहाँ हुई थी। ठीक है, तो फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ स्थित था यह भी पूछा गया है और कहाँ स्थापना हुई थी, तो यह दोनों का आंसर होगा कलकत्ता। ठीक है, कलकत्ता आंसर देंगे दोनों क्वेश्चन, चाहे जिस तरह से पूछा जाए कलकत्ता ही होगा। आनंद कादम्बनी के संपादक हैं, आनंद कादम्बनी के संपादक हैं। तो यह क्वेश्चन आप लोग दे सकते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, देख भी रहे हैं कि इम्पोर्टेंट लिखा भी गया है। ठीक है, जितने भी क्वेश्चन ज़्यादातर सन में पूछे जाते हैं वह इम्पोर्टेंट करके बुक में भी दे दिया जाता है और जहाँ भी प्रश्नों का पिटारा बनता है समझिए तो वहाँ भी इम्पोर्टेंट बता देता है कि यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है। तो इसका मतलब है कि बहुत बार पूछा जा चुका है, इसका मतलब इसमें भी 2022 में भी पूछे जाएंगे। ठीक है, तो इसका आनंद कादम्बनी के संपादक जो है बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन है। ठीक है, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। अगला क्वेश्चन, सरस्वती के संपादक हैं, सरस्वती के संपादक हैं, अभी हम लोगों ने पढ़ा था। ठीक है, सरस्वती के संपादक हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। ठीक है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी सरस्वती के संपादक हैं। कौन सी रचना रामवृक्ष बेनीपुरी की नहीं है? कौन सी रचना रामवृक्ष बेनीपुरी की नहीं है? तो यह जो है इसमें आपको मैं बता दूं कौन सी रचना, आप लोग थोड़ा बताएंगे कि कौन सी रचना रामवृक्ष बेनीपुरी की नहीं है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। पतितों के देश में यह रामवृक्ष बेनीपुरी द्वारा लिखी गई है और यह भी लिखी गई है, यह भी लिखी गई है। ठीक है, पृथ्वी पुत्र जो है यह वासुदेव शरण अग्रवाल के द्वारा लिखी गई है। पृथ्वी पुत्र वासुदेव शरण अग्रवाल के द्वारा लिखी गई है। और इसके जो, जो आप लोगों के सिलेबस में भी है राष्ट्र का स्वरूप, ठीक है, यह पृ-, पृथ्वी पुत्र से ही लिया गया है। ठीक है, रेखा चित्र पर आधारित रचना है। तो रेखा चित्र पर आधारित रचना है अतीत के चलचित्र और महादेवी वर्मा के द्वारा यह लिखा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है स्मृति की रेखाएँ। स्मृति की रेखाएँ कृति है, तो स्मृति की रेखाएँ किसकी कृति है? तो महादेवी वर्मा की कृति है, ठीक है। स्मृति की रेखाएँ महादेवी वर्मा की कृति है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, हिंदी के रेखा चित्रकार हैं, ठीक है, हिंदी के रेखा चित्रकार हैं। तो बेटा बताएँगे आप लोग कि हिंदी के रेखा चित्रकार कौन है, ठीक है। आंसर देने में बिल्कुल कंजूसी नहीं करेंगे, जो आपको आता रहेगा उसका आंसर देते रहेंगे, ठीक है। तो महादेवी वर्मा जो है हिंदी के रेखा चित्रकार हैं, ठीक है। हंस के संपादक थे और एक क्वेश्चन बनता है हंस पत्रिका के संपादक थे, ठीक है। हंस के संपादक थे और हंस पत्रिका के संपादक थे, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो हंस के संपादक ध्यान दीजिए प्रेमचंद जी हैं, ठीक है। हंस के संपादक प्रेमचंद जी हैं, ठीक है, प्रेमचंद जी। आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही आ रहा है, इसी तरह से कोशिश करते रहेंगे, ठीक है। आंसर सही से देते रहेंगे, आंसर देने से आप लोगों का ज्ञान बढ़ेगा, ठीक है, प्रैक्टिस ज़्यादा होगी, ठीक है। ऐसे तो सुनने से उतना प्रैक्टिस नहीं होगी जितना आप लोग अगर आंसर देने का प्रयास करेंगे तो याद भी होगा, माइंड में सेट होता रहेगा, ठीक है। तिब्बत यात्रा के लेखक हैं, तिब्बत यात्रा के लेखक हैं रा, राहुल सांकृत्यायन, ठीक है। राहुल सांकृत्यायन जो है तिब्बत यात्रा के लेखक है। अगला क्वेश्चन, छायावादोत्तर युग का काल है, छायावादोत्तर युग का काल है। तो बच्चों आप लोग बताएँगे कि छायावादोत्तर युग का काल का समय कब है। आप लोग पहले बताइए कि काल का समय कब है। तो छायावादोत्तर युग का काल जो है वह है आपका 1938 से वर्तमान तक, ठीक है। ध्यान दीजिएगा 1938 से वर्तमान तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन देखेंगे। बिल्कुल हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, फटाफट सारे क्वेश्चन को कर डालने हैं, ठीक है। द्विवेदी युग का नामकरण हुआ, तो अभी ये क्वेश्चन आ गया था महादेव महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर, ठीक है। तो फिर हम अगला क्वेश्चन करेंगे। निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध आलोचक है? निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध आलोचक है? इसका आंसर आप लोग देंगे कि कौन प्रसिद्ध आलोचक है। तो जो रामचंद्र शुक्ल जी हैं वह एक प्रसिद्ध आलोचक हैं, ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो यह आपका सही ऑप्शन होगा। सरदार पूर्ण सिंह का लेखन युग है, सरदार पूर्ण सिंह का लेखन युग है। तो कौन सा सरदार पूर्ण सिंह का लेखन युग है? तो सरदार पूर्ण सिंह का द्विवेदी युग जो है सरदार पूर्ण सिंह का लेखन युग है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पच्चीस छब्बीस, ठीक है। असत्य कथन है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें असत्य कथन एक है, उसको आपको बताना है, ठीक है। तो असत्य कथन चुनिए, इसमें से आपको चारों पढ़ना पड़ेगा, फिर आप असत्य कथन निकाल सकते हैं, ठीक है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी निबंधकार एवं उपन्यासकार हैं पहला, और दूसरा महावीर प्रसाद द्विवेदी सरस्वती पत्रिका के संपादक थे, और रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ के लेखक लेखक थे, और प्रताप नारायण मिश्र हिंदी प्रतीक प्रदीप के संपादक थे। तो कौन सा ऑप्शन सही है उसको आप लोग बताएंगे, ठीक है। तो प्रताप नारायण मिश्र जो हैं असत्य कथन छांटना है, ठीक है। तो असत्य में ये आपका सत्य है। महावीर प्रसाद द्विवेदी जो है सरस्वती पत्रिका के संपादक थे, यह भी सत्य है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ के लेखक हैं, यह भी सही है। और प्रताप नारायण मिश्र हिंदी प्रतीप के लेखक हैं, यह आपका गलत ऑप्शन है, ठीक है। तो इसको टिक करेंगे सही में, ठीक है, क्योंकि असत्य कथन पूछा है तो यही आपका असत्य कथन है। चौरासी वैष्णवन की वार्ता के लेखक हैं, चौरासी वैष्णवन की वार्ता के लेखक हैं, तो इसका आंसर आप सभी देंगे, चौरासी वैष्णवन की वार्ता के लेखक हैं। तो गोकुलनाथ जी जो हैं चौरासी वैष्णवन वार्ता की लेखक हैं, ठीक है। अगला, नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई, नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई, तो यह स्थापना जो है कब हुई, कौन से युग में, यह आप बताइए। मैं आपको टाइम दे रही हूँ, ठीक है, टाइम दे रही हूँ, आप बताइए नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना कब हुई, ठीक है, कौन से युग में हुई। तो सभी बच्चे आंसर देंगे, बिल्कुल इसी तरह से आंसर आप लोग देते रहेंगे, ठीक है। नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना कब हुई, तो अभी यह क्वेश्चन दोबारा समझिए, रिपीट हो रहा है, तरीका अलग है लेकिन क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो रहा है। तो यह द्विवेदी युग में हुई, ठीक है।
काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने की? काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने की? और दूसरा क्वेश्चन बनता है इससे कि काशी नागरी प्रचारणी सभा में संस्थापक थे या फिर हैं, तो कौन है इसका आंसर देंगे आप लोग, ठीक है। आंसर अच्छे से देंगे, ठीक है, जो आपको सही लगेगा एकदम उसको आंसर में लिखेंगे, क ख ग घ जो भी सही लगे, ठीक है। चलिए उनतीस का मैं बात कर रही हूँ। काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने की? तो यह जो है श्याम सुंदर दास ने की। यह क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है, ठीक है। श्याम सुंदर दास ने काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की या फिर संस्थापक हैं, यह भी पूछा जा सकता है। भारतेंदु युग के लेखक हैं, भारतेंदु युग के लेखक हैं, तो भारतेंदु युग के जो है लेखक हैं वो है प्रताप नारायण मिश्र, ठीक है। ये भारतेंदु युग के लेखक हैं। सदल मिश्र की रचना है, सदल मिश्र की रचना है। सभी बच्चे आंसर देंगे कि सदल मिश्र की रचना कौन सी है, ठीक है। यहाँ पर जो आपके क्वेश्चन दिए गए हैं इनसे बाहर आपका कुछ भी नहीं आएगा, तो इसलिए मैं ये कहूँगी कि टेंशन फ्री होकर देखिए, ठीक है। और देखने के बाद जब एग्जाम में जाइएगा, जब इसमें से क्वेश्चन नहीं फंसेगा, फिर आप हमको आकर कहिएगा कि हाँ इसमें क्वेश्चन नहीं फंसा मैम, आपने गलत पढ़ाया, जो कुछ भी होगा, ठीक है। लेकिन आप आके बोलिएगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं। जितने क्वेश्चन इसमें दिए जा रहे हैं यदि आप अच्छे से पढ़े रहेंगे तो सारे के सारे क्वेश्चन आपके फंसने हैं इसमें, ठीक है। मैं तो ये कहूँगी कि समझिए छपने वाला है, ठीक है, छपने वाला है, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन है इससे बाहर मैं पूरी पूरी गारंटी सौ परसेंट की देती हूँ, इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं जाएगा, सौ परसेंट गारंटी है। तो इसलिए क्लास को ध्यान से पढ़ेंगे। तो सदल मिश्र की रचना है, सदल मिश्र की रचना है नासिकेतोपाख्यान, यह आपका सही ऑप्शन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारतेंदु युग के लेखक हैं, भारतेंदु युग के लेखक हैं, तो कौन है भारतेंदु युग के लेखक? भारतेंदु युग के लेखक देखिए अभी प्रताप नारायण मिश्र थे एक भारतेंदु युग के लेखक, और अब दूसरा क्वेश्चन फिर से पूछ रहा है कि भारतेंदु युग के लेखक हैं, तो इनमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन है भारतेंदु युग के लेखक? तो बालकृष्ण भट्ट, ये जो है भारतेंदु युग के लेखक हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी? हिंदी साहित्य को आधुनिक का, हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी? बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ज़रूर पढ़ेंगे आप लोग, ठीक है। तो इसका आंसर जो है होगा, हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा रामचंद्र शुक्ल ने दी, ठीक है। हरिशंकर परसाई की जैसे उनके दिन फिरे किस विधा की रचना है? जैसे उनके दिन फिरे किस विधा की रचना है? आंसर आप लोग सभी देंगे, ठीक है। जितने भी बच्चे इस क्लास में पढ़ रहे हैं, ठीक है, वह सभी आंसर देंगे, ठीक है। ये जो हरिशंकर परसाई की है, जैसे उनके दिन दिन फिरे किस विधा की रचना है? तो यह कहानी विधा की रचना है, ठीक है, कहानी विधा की रचना है। अगला क्वेश्चन, आनंद कादम्बनी के पत्रिका के संपादक थे। आनंद कादम्बनी पत्रिका के संपादक थे। तो अभी आप लोगों का क्वेश्चन यह रिपीट हुआ है, फिर तो आप लोगों को आंसर एकदम सही ही देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि यह क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है तो आंसर आपका सही आना चाहिए। तो बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन जो है सही ऑप्शन है, ठीक है, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, ठीक है। पच हमारा अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मेरी असफलताएं किस विधा की रचना है? मेरी असफलताएं किस विधा की रचना है? सभी बच्चे आंसर देंगे कि मेरी असफलताएं किस विधा की रचना है। आप लोग को जो भी बच्चे अगर पढ़े होंगे तो मैंने कई बार बताया है क्वेश्चन, ठीक है, जितने भी क्वेश्चन है इसमें आज यह रिवीजन क्लास है, ठीक है, यह रिवीजन क्लास के रूप में है क्योंकि इसमें आपका रिवीजन कराया जा रहा है। यह क्वेश्चन पता नहीं कितनी बार मैंने करा दिया है, ठीक है। तो आत्मकथा, आत्मकथा आपका सही ऑप्शन होगा, मेरी असफलताएं आत्मकथा है, ठीक है। भारतेंदु युगीन गद्य की समय सीमा क्या है? भारतेंदु युगीन गद्य की समय सीमा क्या है? आंसर आप लोग देंगे, ठीक है, क्योंकि टाइम आप लोगों के पास कम रहता है, आंसर फटाफट देते रहेंगे, ठीक है। तो यह जो क्वेश्चन है इम्पोर्टेंट भी है, सभी आपको याद, समय सभी का याद करना है, ठीक है। और भारतेंदु युगीन गद्य की समय सीमा जो है ज़्यादातर पूछा जाता है, ठीक है, ज़्यादातर पूछा जाता है, इसलिए इसको इसका आंसर देंगे, ठीक है, फटाफट देंगे। तो मैं बता दूं आप लोगों को, दूसरा ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा, 1850 से 1900 ईस्वी तक। याद कर लीजिए बच्चों, भारतेंदु युगीन गद्य की समय सीमा 1850 से 1900 ईस्वी तक मानी जाती है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, भारतेंदु युग से पूर्व गद्य के लेखक हैं। भारतेंदु युग से पूर्व गद्य के लेखक हैं, तो आंसर देंगे आप लोग, पूर्व गद्य के लेखक कौन हैं, ठीक है, आंसर देंगे। आंसर देने में बिल्कुल कंजूसी नहीं करेंगे, सभी आंसर देते रहेंगे। तो आपको मैं बता दूं, इसका जो है मुंशी सदा सुखलाल, सही ऑप्शन मुंशी सदा सुखलाल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रारंभिक गद्य लेखकों में दो राजाओं में से एक है। प्रारंभिक गद्य लेखकों में से दो राजाओं में से एक है जो इसमें दिए गए हैं, ठीक है। दो राजाओं, दो राजा थे प्रारंभिक गद्य लेखक में, तो एक राजा यहाँ पर चार ऑप्शन में है, वह राजा कौन है आप लोग बताइए, ठीक है, आप लोग बताइए कि वह कौन सा राजा है। तो शिव प्रसाद सितारे हिंद, यह आपका सही ऑप्शन है, ठीक है। शिव प्रसाद सितारे हिंद सही ऑप्शन है, ठीक है। सुख सागर के लेखक हैं, ठीक है, सुख सागर के लेखक हैं, तो सुख सागर के लेखक बच्चों मुंशी सदा सुखलाल जी हैं, ठीक है, मुंशी सदा सुखलाल जी हैं। और अगला क्वेश्चन, हरिश्चंद्र को भारतेंदु युग की पदवी से सुशोभित किया गया। हरिश्चंद्र को भारतेंदु युग की पदवी से सुशोभित किया गया, तो यह इकतालीस ऑप्शन है, ठीक है। इसका आंसर सभी बच्चे देंगे। हरिश्चंद्र को भारतेंदु युग की पदवी से सुशोभित किया गया, तो कौन से सन में सुशोभित किया गया था उन्हें भारतेंदु युग की पदवी से, ठीक है, कौन से युग में? तो उन 1880 ईस्वी में, ठीक है, 1880 ईस्वी में उन्हें भारतेंदु युग की पदवी से सुशोभित किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, शिव प्रसाद सितारे हिंद किस युग के लेखक हैं? शिव प्रसाद सितारे हिंद किस युग के लेखक हैं? इसका आंसर आप लोग देंगे, ठीक है। आंसर देने में कोई दिक्कत नहीं करेंगे, फटाफट आंसर देंगे। जो आपको सही गलत अगर आपको आता है फिर तो आप दीजिए अच्छे से, और नहीं भी आता है फिर भी कोशिश करिए, ठीक है। क्योंकि देखिए, लहरों से डर के नौका पार नहीं होती है, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है, इसलिए हमें कोशिश करते रहनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि कोशिश करने से ही हम कहीं ऊपर चढ़ सकते हैं।
आपने बहुत सी कहानियाँ सुनी होंगी। चढ़ती है चींटी पहाड़ पर, सौ बार फिसलती है, लेकिन उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। अगर वह चींटी दोबारा चढ़ना छोड़ दे कि जा, मैं गिरी जा रही हूँ, अब मैं नहीं चढ़ सकती हूँ, तो फिर क्या होगा? तो फिर उसका वह वहाँ तक पहुँच नहीं पाएगी जहाँ तक वह जाना चाहती है, ठीक है। शिव प्रसाद सितारे हिंद किस युग के लेखक हैं? आप लोग बताएंगे। शिव प्रसाद सितारे हिंद जो है भारतेंदु पूर्व युग के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन, नासिकेतोपाख्यान के रचयिता हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे, ठीक है, आप लोग देंगे। और बेटा मैं आप लोगों को टाइम दे रही हूँ, आंसर देते रहिए, आंसर देने में बिल्कुल कंजूसी नहीं करेंगे, ठीक है।